नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए चल खुसरो घर आपने का पंचम अध्याय, लेखिका शिवानी जी। इसके आगे के अध्याय, चार अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे। लिंक आपको आई बटन और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, आप वहां जाकर के चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको शिवानी जी का ब्लॉग मिल जाए, ब्लॉग का, का लिंक भी मिल जाएगा, जिसमें जाकर आप शिवानी जी के अन्य उपन्यास और कहानियाँ सुन सकते हैं। तो शुरू करते हैं चल खुसरो घर आपने का अध्याय पाँच, लेखिका शिवानी। कविराज केवल चिकित्सक ही नहीं थे, कहा जाता था कि वह परम सिद्ध भक्त भी हैं। स्पर्श मात्र से ही व्याधि दूर करने में समर्थ। चिकित्सा उनके लिए अर्थकारी वृत्ति कभी नहीं रही। उनके पिता भी वैद्य थे। वैद्यक व्यवसाय उनके परिवार में कुल क्रमागत चला आ रहा था। कभी उन्होंने राजा राजकमल सिंह के पिता के असाध्य रोग की चिकित्सा कर उन्हें स्वस्थ बनाया था। इसी से उन्होंने अपनी कृतज्ञता ज्ञापन करने अपनी ही हवेली के पास उनके लिए एक सुदर्शन भवन बनवा दिया था। आप जैसे अष्टांग आयुर्वेद में निपुण मृत्युंजय चिकित्सक मेरे प्रतिवेशी बने, इससे बड़ा सौभाग्य हमारा और क्या हो सकता है, उन्होंने कहा था। एवं मृत्यु पर्यंत अशक्त होने पर भी नित्य स्नान कर उनके चरण छूने के बाद ही अपनी दिनचर्या वे आरंभ करते थे। मृत्यु पूर्व अपने तीनों पुत्रों को बुलाकर राजा राम वदन सिंह ने उनसे कहा था, ध्यान रखना कि गुरुवर को कभी कष्ट न हो, उनके मकान का, भूमि का सब टैक्स तुम देते रहोगे, तुम्हारी ही जमींदारी से उनके टैक्स अदा किए जाएंगे। उनका सर्वाधिक स्नेह कनिष्ठ पुत्र पर ही था। इसी से उन्हें एक बार फिर एकांत में बुलाकर उन्होंने कहा था, बेटा तुम्हारे दोनों भाई जो भी करें तुम पंडित जी का ध्यान रखना। वैद्य का, वह भी कुशल वैद्य का प्रतिवेशी बनना बड़े भाग्य से मिलता है। बारह मीर ने भी राजभवन के पास वैद्य पुरोहित तथा दिव्यज्ञ के निवास स्थान का विधान किया है। कविराज आए और रोगी की नाड़ी थाम कर दीर्घ समय तक आंखें मूंदे अस्फुट स्वर में ना जाने क्या बोलते रहे। दोनों चक्षु मुंदित थे, किंतु अधर निरंतर जैसे किसी नाप जप में हिल रहे थे। उधर रोगी तीव्र ज्वर की मनहूस तंद्रा में पूर्ण रूप से डूब चुका था। कुमुद को यह देखकर आश्चर्य हो रहा था कि जो राजकमल सिंह का एक ही घंटा पूर्व स्वयं बड़ी दीनता से डॉक्टर चक्रवर्ती से कविराज को बुलाने का आग्रह कर रहे थे, उन्होंने एक बार भी आंखें खोलकर नहीं देखा कि किसने आकर उनकी नाड़ी थामी है।
केवल एक क्षण को व्यथित स्वर में उन्होंने कुछ कहा, राजकमल आंखें खोलो। कैसा गंभीर मांसल कंठ स्वर था कविराज का। लग रहा था कंठ स्वर मात्र ही कठिन से कठिन व्याधि को ही लाठी लेकर दूर खदेड़ने में समर्थ है, किंतु राजकमल पूर्ववता निश्चेष्ट पड़े रहे। एक दीर्घ निश्वास लेकर कविराज उठे। अपनी तेजस्वी दृष्टि से उन्होंने एक बार कमरे के चारों ओर देखकर सिरहाने खड़ी कुमुद से कहा, सुनिए, रोगी की शैया का सिरहाना पश्चिम की ओर है, इसे बदलकर इधर कर दीजिए। और फिर अपनी नग्न गौर पीठ से अंग वस्त्र खींचकर उन्होंने छाती भी ढक ली। पैर के खड़ाओं की खटखट धीरे धीरे कमरे से दूर होती गई, पर कुमुद ने देखा कविराज डॉक्टर चक्रवर्ती से बरामदे में खड़े होकर कुछ मंत्रणा कर रहे हैं। यह भी कैसे चिकित्सक थे, ना औषधि ना कुछ पूछा, नाड़ी थामी और गए सिरहाना पश्चिम से पूर्व पूर्वाभिमुख कर दो, क्या इसी से विषम रोग दूर हो जाएगा? फिर धीरे धीरे वह खिड़की से सटकर खड़ी हो गई। कविराज की गंभीर मुख मुद्रा देखते ही वह सहम गई। क्या इस विलक्षण अल्पभाषी चिकित्सक ने विषम ज्वर की घातक संभावना नाड़ी पकड़ते ही पकड़ ली थी? देखिए डॉक्टर साहब, है तो सन्निपात, इसमें दो राय हो नहीं सकती। रोगी अभी भी चेतना अचेत अवस्था में है। जब तक यह न जान लूं कि रोग किस आहार विहार से कुपित हुआ है, मैं उसके अनुकूल चिकित्सा आरंभ नहीं कर सकता। मैं रोग रोग परीक्षा में शब्द और आकृति पर भी विशेष ध्यान देता हूँ। शब्द सुनने का प्रश्न ही नहीं उठता। रोगी अचेत है और आकृति, वह एक क्षण को गंभीर होकर चुप हो गए। आज तो चेहरे में बहुत फर्क है कविराज जी, डॉक्टर चक्रवर्ती ने बड़े उत्साह से कहा। नहीं, रोगी की आकृति से मैं संतुष्ट नहीं हूँ। फिर आप एलोपैथी के डॉक्टरों को शायद इस युग में यह हास्यास्पद लगेगा, किंतु हम रोगों के साथ नक्षत्रों को भी घनिष्ठ रूप से जोड़ा मानते हैं। आपसे इन्होंने कहा कि ज्वर 20 दिन पूर्व रविवार को चढ़ा था ना? जी हाँ, बता रहे थे। सुबह से ही शरीर टूट रहा था, दिन भर हाई कोर्ट में रहना पड़ा, संध्या को लौटे तो बुखार था। डॉक्टर चक्रवर्ती, हमारे शास्त्र में कहा गया है कि आधान, जन्म, निधन, प्रखर और विपत्कर नक्षत्र में जो व्याधि उत्पन्न होती है वह कष्टकर या मृत्युकर होती है। एक तो रविवार, उस पर मूल नक्षत्र। पर कविराज जी, बुखार तो अभी तेज हुआ है, सुबह एकदम उतर गया था। चार्ट दिखाऊं? मिस जोशी, चार्ट लाइए। देवोपम स्मित से सहसा कविराज का चेहरा उद्भासित हो उठा। हम चार्ट नहीं देखते डॉक्टर, हम केवल नाड़ी और नक्षत्र देखते हैं। मेरा आपसे अनुरोध है, आप चिकित्सा कर रहे हैं, आप करते रहें, किंतु स्वयं राजकमल सिंह जी चाहते हैं कि आप ही उन्हें देखें। और देख तो लिया भाई, इसी से कह रहा हूँ आप चिकित्सा करें, मैं नाम जाप करूँगा। खिड़की पर खड़ी कुमुद अपने गृह की ओर जा रहे कविराज को देर तक देखती रही। सूर्य की प्रखर किरणों में उनका खलवाट भी दर्पण सा चमक रहा था। कैसा अद्भुत व्यक्तित्व था उनका, देखकर ही श्रद्धा होती थी। किंतु ऐसे देवतुल्य व्यक्ति ने इतनी सहज भाव से रोग से पराजय कैसे स्वीकार कर ली?
डॉक्टर चक्रवर्ती ने हार नहीं मानी। परामर्श के लिए उन्होंने लखनऊ से भी दो डॉक्टर बुलवा लिए। उन सब के सम्मिलित प्रयास से बाईसवें दिन राजकमल सिंह का बुखार एक बार फिर उतर गया। स्वस्थ सबल देह एकदम ही मुरझा गई थी। कभी कभी तंद्रे लाखों को बड़ी चेष्टा से खोलते और दिन रात सिरहाने बैठी कुमुद को देख एक दीर्घ श्वास लेकर मुंह फेर लेते। क्या उन्हें अपने रोग की असाध्यता में ही ऐसा उदासीन बना रही थी? सारा दिन बुखार धीमा रहा। संध्या होते फिर वह असहनीय दर्द, सिर दर्द से छटपटाने लगे। बहुत बहुत दर्द है सर, डॉक्टर चक्रवर्ती को बुला लूं? कुमुद उनकी छटपटाहट देख बेहद घबरा गई। कभी वह उठने की चेष्टा करते, कभी दुर्बल हाथों को छाती पर धरते और कभी बेचैन करवटें बदल कर आने लगते। कुमुद डॉक्टर को फोन करने उठ ही रही थी कि लाल लाल आंखें खोल उन्होंने तीव्र ज्वर से तप्त हाथ से कुमुद के दोनों हाथ पकड़ लिए। अब अब तुम कहीं मत जाना, मुझे छोड़कर मत जाना, बड़े भैया मुझे मार डालेंगे। मझले भैया ने मेरे पीछे गुंडे लगा दिए हैं। देखो देखो देखो, वहां छिपकर ताक लगाए बैठे हैं। वह देखो तेल में भीगी लाठियां कैसी चमक रही हैं। उसे कह दो मालती, कह दो पिछवाड़े के चारों खेत ले ले, मुझे छोड़ दे। सुन रही हो ना मालती? कुमुद कहना चाह रही थी, मैं मालती नहीं हूँ सर, कुमुद हूँ। पर उसके दोनों हाथ पकड़ दुर्बल राजकमल सिंह ने सहसा उसे छाती पर खींच लिया। नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा, तुम यहीं रहोगी, यहीं। कुमुद का अयतन से बंधा ढीला जूड़ा खुलकर उसके तप्त देह पर कृष्णवर्णी मेघाखंड सा बिखर गए। भय से ठंडे पड़ गए उसके कपोलों पर सहसा राजकमल सिंह ने अपनी गर्म हथेली रख दी थी तो उसे लगा किसी ने दहकता अंगारा रख दिया। वह स्वयं एक पल को चेतना खो बैठी। एकाएक किसी को ना देख पाने पर भी उसे लगा कमरे में कोई है। अपने को बड़ी चेष्टा से उस कठोर तप्त बाहुपाश से छुड़ा। वह खुली केशराशि को जूड़े में लपेट रही थी कि उसने देखा द्वार पर मालती उसे आग्नेय दृष्टि से देख रही है। उसे पलक झपकते ही उसे भस्म कर देगी। वह उसे समझाने लगी, देखिए ना, बुखार की तेजी में यह मुझे आप समझ बैठे, आइए यहाँ आकर बैठिए। तब से मालती मालती कर रहे हैं। अचानक उसकी मुस्कान उसके होठों पर ही सूख गई। जिसे वह समझा रही है वह क्या समझने की स्थिति में थी? तभी उसने देखा कमरे में मालती ही अकेली नहीं खड़ी है। एक कोने में खड़ी काशी की कुटिल आंखें ना जाने किसी भावी योजना के रंग रस का जाल बुनने लगी थी। आइए यहाँ बैठिए। बड़ी संयत शालीनता से कुमुद ने कुर्सी खींचकर सिरहाने रख दी। राजकमल सिंह को कुमुद का यही आह्वान एक क्षण के लिए चैतन्य बना गया। कौन कौन मालती? द्वार पर खड़ी पत्नी को अर्ध चैतन्य अवस्था में भी उन्होंने पहचान लिया।
क्षीण स्वर में अत्यंत दुलार छलक आया। उन्होंने फिर उसे पुकारा, आओ मालती, तुम तो मुझे देखने एक बार भी नहीं आई। पर मालती भीतर नहीं आई। थोड़ी देर तक देहरी पर खड़ी खड़ी पति के श्रीहीन चेहरे को देखती रही। फिर पवन के वेग से मुड़कर अपने कमरे में चली गई। उसके पीछे पीछे काशी भी गई और जाने से पहले एक बार फिर अपनी व्यंगात्मक विभत्स मुद्रा से कुमुद को बीध वह द्वार के दोनों पट ज़ोर से बंद कर गई। कुमुद की आँखों में विवशता के आँसू छलक आए। जीवन में ऐसी असहाय स्थिति का वह पहली बार अनुभव कर रही थी। जिस दिन अभागिन उमा के आचरण ने उसे समाज में मुँह दिखाने योग्य नहीं रखा था, उस दिन भी उसने नियति से हार नहीं मानी थी। किंतु आज आज यह क्या कर बैठे राजकमल सिंह? उन्मादिनी मालती की उसे चिंता नहीं थी। उसने जो कुछ देखा, उसकी व्याख्या उसका विकृत मस्तिष्क कर भी लेगा तो दूसरे ही क्षण वह अपने उत्कट उन्माद में डूब जाएगी। पर काशी, वह बेहुदा औरत तो अब अब तक नौकरों के सागर पेशे में नमक मिर्च लगाकर सब कुछ कह चुकी होगी और फिर भले ही यह तीव्र ज्वर का वायु विकार हो, सुनने वाले तो उसे दूसरा ही विकार समझेंगे। पत्नी साहचर्य से वर्षों से विरहित सुदर्शन गृह स्वामी के दौर्बल्य को भी समाज शायद क्षमा कर देगा, किंतु अपने ही कमरे में नजरबंद गृह स्वामिनी के उन्माद का लाभ उठा जिस थाली में खा रही थी, उसी में छेद करने वाली परिचारिका को क्या समाज क्षमा कर पाएगा? समाज की दृष्टि में तो वह वेतन भोगी परिचारिका ही थी, और आज वही निर्दोष परिचारिका लोगों की दृष्टि में अभिसारिका बन गई। क्या करे अब? क्या तीव्र ज्वर की बेहोशी में डूबे असहाय उदार स्वामी को अकेला ही छोड़ अपने कमरे में जाकर चुपचाप बोरिया बिस्तर बाँध खिसक जाए? नहीं, ऐसा वह नहीं कर सकती। इन छह महीनों में जिस उदार व्यक्ति ने उसकी सेवाओं का आवश्यकता से अधिक मूल्य चुकाया था, उसकी व्यवस्था का लाभ उठा, वह उससे बिना कुछ कहे नहीं जा सकती थी। कम से कम इतना तो कहना ही होगा कि उनका दिया कर्ज बिना अदा किए नहीं भाग रही। धीरे धीरे एक एक पाई चुका देगी, किंतु कैसे मुँह दिखाएगी वह सबको? नौकर क्या कहेंगे? काशी ने तो उसे गृह स्वामी की अंकशायिनी ही बना देख लिया था। एक बार वह निस्वंद पड़े राजकमल सिंह की ओर बड़ी अस्फुट स्वर में ना जाने क्या कह रहे थे। उसने झुककर सुनने की चेष्टा की। पानी मांग रहे थे। खुले केश की लट का स्पर्श पाकर राजकमल सिंह ने एक पल को लाल लाल आँखों से उसे देखा, फिर आँखें बंद कर ली। क्या है सर, क्या मांग रही हैं आप? एक बार झुककर उसने स्वर सुन, सुनने की चेष्टा की। इस बार रुक रुक कर कही गई बड़बड़ाहट उसने स्पष्ट सुन ली थी। यह क्या कह रहे थे वह? खुसरो की ही भांति मृत्यु आह्वान को क्या उन्होंने भी सुन लिया था? वह चुपचाप बाहर निकल आई। काशी आती ही होगी। शायद उसने नूर बख्श प्यारी सबको उसकी कलंक गाथा सुना दी होगी और उसका अनुमान ठीक ही था। उस दिन राम प्यारी भी दिन भर उसके पास नहीं फटकी। दिन डूबे नित्य की भांति मिट्टी की धूपदानी में लोबान का धुआँ देने उसके कमरे में आई तो उसका मुंह फूला हुआ था। काशी ने भी चाय की ट्रे एक प्रकार से मेज पर पटक दी थी। रात को वह मालती को नींद की गोली खिलाने ठीक आठ बजे जाया करती थी। उस दिन जब वह उसके कमरे में गई तब मालती उसे देख क्रुद्ध शेरनी सी बिफर उठी थी। उसकी सांस दमे के रोगी की सांस सी तेज चलने लगी थी और दोनों नथुने रह रहकर फड़क उठे थे। कुमुद को लगा वह पानी का गिलास लेकर एक कदम भी आगे बढ़ी तो मालती उस पर टूट पड़ेगी। हाथ का गिलास लेकर वह लौटने लगी, पर फिर उसी क्षण कर्तव्य बोध ने उसे झकझोर दिया। रात भर मालती जा, जागी रही तो अनर्थ हो सकता है। राजकमल सिंह के कमरे में जाकर उसकी निद्रा में भी व्यघात डाल सकती है। उसे भी जैसे भी हो गोली खिलानी होगी। अचानक उन्मादिनी उठकर खिड़की के पास खड़ी हो गई और बड़ी अंतरंगता से कुमुद की ओर देखकर मुस्कुराई, जैसे कह रही हो, आओ मेरे पास, डर क्यों रही हो? उसी मधुर स्मित का आश्वासन पा साहस कर कुमुद गोली लेकर आगे बढ़ी। मालती ने बड़ी अवज्ञा से मुंह फेर लिया। आपको गोली खानी है, मैं ले आई हूँ, देखिए। किंतु मालती बड़ी उदासीनता से बाहर देखती रही, एक शब्द भी नहीं बोली। कुमुद ने हंसकर कहा, गोली नहीं खाएंगी तो नींद नहीं आएगी, और नींद नहीं आई तो सिर में उसी दिन की तरह दर्द होगा। मालती ने तड़प कर उसे देखा। उस पर उग्र उन्मत्त आंखों को देखते ही कुमुद की मधुर हंसी उसके होठों पर ही सूख गई। गरम तवे पर पड़ी पानी की बूंद जैसे एक क्षण को मोती से उभार विलन हो जाती है। पलक झपकते ही उसके हाथ से गिलास छीन मालती ने दूर पटक दिया और दोनों हाथों से उसका गला दबोच लिया। इस आकस्मिक आक्रमण के लिए कुमुद प्रस्तुत नहीं थी। उसे लगा उसके पैरों से धरती धीरे धीरे छूट रही है और वह त्रिशंकु बनी हवा में झूल रही है। कहाँ से आ गई इस उन्मादिनी में यह आसुरी शक्ति? चाहने पर, छटपटाने पर, शरीर की समस्त शक्ति लगाने पर भी वह अपने को नहीं छुड़ा पा रही थी। तभी क्रमशः अवचेतन हो रहे शरीर की पूरी शक्ति लगाकर वह चूकी, बचाओ बचाओ। और उसकी वह आत्र दुर्बल करुण चीख उस अशक्त रोगी को भी रोग शैया से वहां खींच लाई, जिसे डॉक्टरों की मृत्युंजयी औषधियां भी पूर्ण चेतनावस्था में नहीं लौटा रही थी। मालती, मालती क्या कर रही हो? छोड़ो, छोड़ो इसे। कांपते दुर्बल हाथों से धक्का मारकर मालती को पलंग पर गिरा। कांपती देह को किसी तरह साधते राजकमल सिंह कुर्सी पर लड़खड़ाकर बैठ गए। दोनों को विलग करने के प्रयास में भय से थर-थर कांपती कुमुद एक क्षण को उन्हीं की अशक्त देह पर जा गिरी थी। राजकमल सिंह कुर्सी का हत्था ना पकड़ लेते तो शायद दोनों जमीन पर ही गिरते। भय से आकस्मिक आघात से कुमुद थर थर कांप रही थी, पर मालती पूर्ण रूप से संयत संतुष्ट होकर पलंग पर उकड़ू बैठ बड़बड़ाने लगी।
एक बार भी उसने आंख उठाकर कुर्सी पर बैठे पति को नहीं देखा। राजकमल सिंह ने कुमुद को बाहर जाने का इशारा किया तो उसकी चेतना लौटी। अपने कमरे में पहुंचकर वह बुरी तरह कांप रहा था। गले की नसों को जैसे झिंझोर कर मालती ने भीतर ही भीतर टुकड़े टुकड़े कर दिया था। क्यों किया उसने ऐसा? क्या उसके उत्कट उन्माद के बीच भी काल्पनिक सौत की संभावना उसे ऐसा उग्र बना गई? अब उसका यहाँ रहना उचित नहीं था। उसकी नौकरी ही तो मालती को लेकर थी। उसी की देखरेख के लिए उसकी नियुक्ति की गई थी। तब वह अब रह ही कैसे सकती है? यह नित्य का भद्दा नाटक बन जाए, इससे पूर्व ही उसे चल देना होगा। यदि गिरते पड़ते राजकमल सिंह वहां उस क्षण ना आ गए होते तो क्या वह अपनी गर्दन उस सशक्त प्राणलेवा पकड़ पकड़ से छुड़ा पाती? बड़ी देर तक ठंडे पानी से नहाने पर भी उसकी कनपट्टी की फड़कती रगे शांत नहीं हुई। लग रहा था शरीर का सारा रक्त कंठ नली में अटक उसकी सांस रोक रहा है। क्या करेगी वह अब? अचानक नौकरी छोड़कर घर पहुंचेगी तो सब क्या कहेंगे? और यहाँ यहाँ लोग उसे लेकर ना जाने कैसी कैसी मनगढ़ंत घिनौनी बातें फैलाएंगे। काशी की कृपा से उसके दुर्भाग्य का प्रकरण अब तक तो सच में कहीं बाचा ना जा चुका जाओ। रात को प्यारी खाना लेकर आई तो उसने लौटा दिया। एक बार भी वह राजकमल सिंह के कमरे में झांकने नहीं गई। सुबह जब उसकी आंखें खुली तब उजाला ठीक से फैला भी नहीं था। सात बजे से उसे फिर मरीज की परिचर्या का भार संभालना होगा। ठीक आठ बजे डॉक्टर चक्रवर्ती आते थे। नहा धोकर वह तैयार हुई और द्वार खोलकर चुपचाप बाहर निकल गई। देहात से आ रहे दूध वालों की साइकिल की टुनटुन के अलावा सड़क पर एकदम सन्नाटा था। सामने कविराज की लाल कोठी की बत्ती जल रही थी। जब कभी वह इस निर्भित सड़क पर टहलने निकलती, कविराज के पूजा गृह से आती गूगल की मधुर सुगंध, श्लोकों की आवृत्ति उसे एक पल को रोक लेती। इतनी बड़ी कोठी में विधुर कविराज अकेले रहते थे। प्यारी ने ही बताया, अरे मरे मुर्दा की ठिठरी में ही जान फूकते रहे, मुला अपने मेहरारू का रोग ठीक नहीं कर पाए, भरी जवानी में चला गई। एक तो बिटवा रहा सो मेम भी आए लाया, पंडित जी लाठी मार मार भगाए दी। आज भी गूगल की परिचित सुगंध ने उसे रोक लिया। अचानक उसके मस्तिष्क में बिजली सी कौंधी। रात भर की उलझन, नौकरी छोड़ने की पसोपेश में एक क्षण को मुक्त नहीं हो सकती। उस दैवज्ञ के पास क्या मन की व्याधि का उपचार नहीं होगा? किसी मंत्रपूर्ण डर से, डोर से बंधी कुमुद धीरे धीरे उनके द्वार पर खड़ी हो गई। कविराज उनकी ओर पीठ किए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर रहे थे। विष्णु सहस्त्र नाम की इसी महिमा का तो उसके बाबूजी भी पाठ करते थे। पाठ समाप्त कर कविराज उठे, पलटे, देहरी के बाहर बैठी कुमुद को देख ठिठक गए। कौन हो बेटी? हड़बड़ाकर कुमुद उठी, झुककर प्रणाम किया। लगता है तुम्हें कहीं देखा है। कविराज जी ने उसे गौर से देखा। जी हाँ, आपने मुझसे ही तो उस दिन राजा साहब का सिरहाना पश्चिम की ओर न करने को कहा था। हाँ हाँ, ठीक ठीक, याद आया याद आया, कर दिया था ना। देखो बेटी, पश्चिम में सूर्य डूबता है, इसी से सिरहाना पश्चिम में नहीं किया जाता। क्यों, कैसे है राजकमल?
कुमुद ने उनके प्रश्न का उत्तर नहीं दिया, चुपचाप खड़ी हो गई। क्यों बेटी, कुछ कहने आई हो? आओ भीतर चलो। उन्होंने अपना कुशासन उसकी ओर बढ़ा दिया और स्वयं मृग चर्म पर बैठ गए। मैं आपसे एक राय लेने आई थी। उसका कंठ सहसा भरा आया। इस संत के सम्मुख वह कैसे कह पाएगी अकारणी बिना किसी अपराध की अपराधिनी बना दी गई थी? पूछो बेटी, क्या पूछो? कुमुद की निर्भीक दृष्टि उस तेजस्वी चेहरे की ओर उठी। नवजात शिशु की सी चिकनी त्वचा, वही निष्पाप, भोली चावनी, दंतहीन निर्दोष हँसी, परमहंस क्या ऐसे ही संतों को कहते होंगे? उसी दिव्य उपस्थिति में उसकी वाणी को सहसा मुखर बना दिया। उसने उनसे कुछ भी नहीं छिपाया, एक एक बात कह गई। लालू की आवारागर्दी, उमा का निर्लज आचरण, धर्म भीरु सरला, जननी की व्यथा और स्वयं अपनी विवशता, उन्मादिनी स्वामिनी का अत्याचार, उदार गृह स्वामी का संयोग और अंत में नियति का वह छल, छलनामय प्रहार। अब आप ही बताइए मैं क्या करूँ? मैं चली गई और मेरे जाने के बाद राजा साहब को कुछ हो गया तो जीवन भर में अपनी प्रवंचना को क्षमा नहीं कर पाऊंगी। इतनी बड़ी हवेली में उनको ठीक से देखभाल करने वाला भी तो कोई स्वामी भक्त सेवक है न सेविका। पत्नी उन्मादिनी है, दोनों भाई उनकी जान के दुश्मन। प्यारी बता रही है, मध्य प्रदेश में किसी ऐसे सिद्ध औघड़ को बुलाकर तंत्र मंत्र चला रहे हैं जैसे देश के वरिष्ठ नेता एक दूसरे पर मूठ चलवाते हैं। यहाँ रहती हूँ तो सबकी दृष्टि में दुराचारणी हूँ। राजा साहब की रखी। घर लौटने पर कुमुद स्वयं अपनी जीवा के अस्वाभाविक निर्लज आचरण में रसातल में धंस गई। बड़ी देर तक आंखें मूंदे कविराज निशब्द बैठे रहे, सोचते रहे। ठीक जैसे उस दिन आंखें बंद कर दीर्घ समय तक राजा साहब की नाड़ी थामे शरीर में छुटी छिपी कुटिल व्याधि का सूत्र पकड़ रहे थे। मैं जो कहूँगा मानोगी? कविराज की आंखें खुली और उनकी ओर एक बार देखकर ही कुमुद ने आंखें झुका ली। उसे लगा उस तीव्र रेडियम लगी दृष्टि का तेज वह सह नहीं पाएगी। उसने बोला, जी हाँ। तो तुम जितनी जल्दी हो सके यहाँ से चली जाओ बेटी, और तत्काल यह हवेली छोड़ दो, हो सके तो अभी इसी क्षण। लेकिन कुमुद को शत शत संशयों ने बीन दिया। राजा साहब का बुखार उतरा ना था। डॉक्टर चक्रवर्ती से भी अभी कुछ नहीं कह पाई। फिर वह कर्जा जो उसे उठते बैठते डंक मार रहा था, उसे कर्ज देने वाला होश में आए। तुमने मुझसे अपनी मानस व्याधि का निदान पूछा, मैंने कह दिया, जाओ ईश्वर तुम्हारा कल्याण करे। और फिर उसकी ओर पीट कर वह ध्यान अवस्थित हो गए। कुमुद ने वहीं घुटने टेक कर उन्हें प्रणाम किया और चुपचाप बाहर निकल आए। कविराज के पास बैठकर एकाएक उसका चित्त स्वयं चिंतामग्न हो उठा था। ठीक ही कहा था उन्होंने, उसे तत्काल हवेली छोड़ देनी चाहिए, किंतु कहकर जाना उसके लिए सहज नहीं होगा। एक पत्र लिखकर मेज पर धर जाएगी और रात की गाड़ी से चली जाएगी। और रात की गाड़ी से जाना इतना कठिन होगा वह तब नहीं जान पाई थी। अपनी ड्यूटी पर गई तो देखा डॉक्टर चक्रवर्ती गंभीर मुखमुद्रा बनाए रोगी के सिरहाने बैठे हैं। मिस जोशी उसे देखते ही उसकी ओर बढ़ाए। यह कल क्या चलकर अपनी पत्नी के कमरे तक गए थे? जी।
कैसे चल पाए वहां तक? कुछ उत्तेजित हो गए थे क्या? पल्स बेहद फास्ट चल रही है। जी हाँ, कल वह एकाएक वायलेंट हो गई थी। मेरा गला दबोच लिया था, मैं चीख पड़ी थी। शायद शायद मेरी चीख पुकार सुनकर वहां आ गए। ओ आई सी। देखिए मिस जोशी, थोड़े दिन आप काशी से कहिए उन्हें देखें और आप इन्हें एक पल को भी न छोड़े। कभी ऐसे ही बाहर निकल गए तो न्यूमोनिया हो सकता है। समझ में नहीं आता जो करवट बदलने में भी कर रहा रहे थे वह उस कमरे तक चलकर कैसे पहुंचे। किंतु कुमुद को आश्चर्य नहीं था। बहुत पहले उसके चाचा सन्निपात पे ऐसे ही बहकर निशांतगंज के पुल से गोमती में कूद गए थे। दूसरे दिन उनकी लाश ही किनारे लगी थी। यदि उसके जाने के बाद भी ऐसा उल्टा सीधा कुछ कर बैठे तो क्या वह कभी अपने को क्षमा कर पाएगी? किंतु कविराज के शब्द रात भर उसके कानों में गूंजते रहे। वह करवटें बदलती रही। कुमुद, वह अचकचाकर उठ बैठी। इस नाम से यहाँ उसे पुकारने वाला कौन हो सकता है, और वो भी इतनी रात को? उसने घड़ी देखी, ठीक एक बजा था। कुमुद, द्वार खोलो। जीवन में इतनी भयभीत वह पहले कभी नहीं हुई। क्या दिवंगत मरियम ही तो कहीं छलनामय रूप धरकर उसके द्वार नहीं खटखटा रही? कौन है? उसने द्वार से के दरार से देखने की चेष्टा की, किंतु अंधेरे में कुछ दिखाई न दिया। कुमुद, मैं हूं राजकमल। इस आदेश की अवज्ञा वह नहीं कर पाई। दुर्बल गृह स्वामी अपने ही द्वार पर दीनहीन याचक बना खड़ा है। शरीर पर लिपटे शॉल को और कसकर लपेट वह भीतर आकर निढाल हो कुमुद के पलंग पर ऐसी सहजता से लेट गए जैसे वह उन्हीं का पलंग हो। कुमुद ने लपक कर द्वार बंद कर कुंडी चढ़ा दी। चोर की भांति दबे कदम रखती काशी कभी कभी आधी रात को उसके कमरे में आकर दरार से झांक जाती थी। ना जाने कितनी देर तक दोनों जहां के तहां बने रहे। राजकमल कुमुद के पलंग पर ऐसे पड़े थे जैसे वहां तक आने में उनके दुर्बल शरीर की सब शक्ति चूक गई हो। वह मूर्ति सी कुर्सी पकड़कर खड़ी कुमुद काठ बन गई। यह क्या हो गया भगवान! इतने दिनों से ज्वर से दुर्बल लगभग अचेत पड़ा यह मरीज कैसे उतनी सीढ़ियां पार कर उसके कमरे तक चला आया? तभी अत्यंत क्षीण मधुर स्वर में उन्होंने कहा, डरो मत कुमुद, आओ यहाँ बैठो, तुमसे कुछ कहने आया। डरी सहमी कुमुद कुर्सी पर बैठने लगी। नहीं, उतनी दूर नहीं, पास आओ, तभी मेरी आवाज़ सुन सकोगी। जोर से बोलने में शक्ति लगती है, ना तो मेरी इच्छा है इस समय बोलने की, न शक्ति। इन मनहूस हवेली की दीवारों के भी कान हैं। इतना ही बोलने में वह कांपने लगे। कुमुद एक शब्द भी नहीं बोली। जो कुछ उस दिन हुआ उसके लिए मैं बेहद लज्जित हूँ। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मालती अपने दिमाग में यह फितूर पाल लेगी, पर दोष मेरा ही था। मैं तो उसकी यह दुर्बलता जानता था। उसने मरियम को लेकर भी ऐसा ही बावेला खड़ा किया था। इसी से जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा, सोचा तुम्हें उल्टे पैरों वापस कर दूं। तुम इतनी छोटी होंगी, इतनी। अपना वाक्य अधूरा ही छोड़ उन्होंने एक दीर्घ निश्वास लेकर मुंह फेर लिया। एक एक शब्द बोलने में जैसे प्राणांतक कष्ट हो रहा हो।
बड़ी देर तक उन्हें उसी मुद्रा में पड़ा देख कुमुद घबरा गए। हड़बड़ाकर उसने टटोल कर उनका ललाट स्पर्श करने की चेष्टा की। जब तुमने इतनी कुशलता से मेरी उलझी गृहस्थी का ताना बाना सुलझा दिया था माँ, और मालती तुमसे इतना हिल गई तो सच कहता हूँ कुमुद, वर्षों से मेरी छाती पर जमी लोह शिला को किसी ने दूर झटक दिया। मालती तुम्हें एक दिन भी ना देखती तो बौरा जाती। तुम जब लखनऊ गई तो उसे संभालना कठिन हो गया था। ना वह हमारे हाथ से खाना खाती, ना दवा। बार बार खिड़की से देखती कि कहीं तुम तो नहीं आ रही हो। तभी एक कटु सत्य मुझे रह रहकर कोचने लगा। राजकमल सिंह का स्वर फुसफुसाहट में डूब गया। वह बीच बीच में एकदम टूटते जा रहे थे। मैं सोचने लगा, क्या अकेली मालती ही तुम्हारे बिना व्याकुल उठती है? तुम्हारे प्रति अपनी यह दुर्बलता जिस दिन मैंने पहचान ली, उसी दिन मैंने जानबूझकर अपने को तुम्हारे बीच में दूरियाँ बढ़ा दी। चार दिन के लिए बाहर जाता तो पंद्रह दिन में लौटता। सोचा था इस बार लौट तुम्हें मालती को सौंप कुछ महीनों के लिए विदेश चला जाऊँगा। तुम मालती की देखरेख मुझसे अच्छी तरह कर लोगी। यह विश्वास मुझे उसकी ओर से निश्चिंत बना गया, पर फिर भी इस विकार के लिए मेरा अंतःकरण मुझे निरंतर धिक्कार रहा था। मुझे लगता मैं अपने ही से हार रहा हूँ। एक बार दूध से जला जा चुका हूँ, इसी से मट्ठा भी फूंक कर पीना होगा, यह भी जानता हूँ। पर अपने उन्माद के बीच मालती मेरी इस दुर्बलता को कैसे पकड़ लेगी, यह मैं नहीं जानता था। मरियम की बात दूसरी थी। एकाएक वह फिर चुप हो गए। बड़ी देर तक उन्होंने अपनी अधूरी आवृत्ति का सूत्र नहीं थामा। तब घबराहट में कुमुद ने एक बार फिर उनका ललाट स्पर्श किया। कहीं फिर तेज बुखार की बेहोशी में तो नहीं डूब रहे। यदि ऐसा हुआ तो अपने शयन कक्ष में अचेत पड़े गृह स्वामी की उपस्थिति के कलंक को क्या वह आसानी से मिटा पाएगी? कौन सी कैफियत फिर उसे बचा पाएगी? राजकमल सिंह ने अपने ललाट पर धरी उस हिम शीतल हथेली को फिर ज्वर ज्वर तप्त हथेली में बाँध छाती पर धर लिया। मरियम सुंदर थी, आकर्षक थी, किंतु सच कहता हूँ कुमुद, उसके प्रति किसी विकार ने एक पल के लिए भी मेरे हृदय को मलिन नहीं किया। कभी कभी मैं देखता उस भावुक लड़की को मालती की देखरेख की चिंता से भी अधिक मेरी चिंता, देखरेख की चिंता थी। अपने हाथों से मेरी मेज साफ करती, बिस्तर लगाती, यहाँ तक कि जूतों तक में स्वयं पालिश करती। एक दिन मैंने देख लिया तो मैंने कहा, यह आपका काम नहीं मिस जोसेफ, नौकर किस लिए हैं? मुझे इस सुख से वंचित ना करे सर। उसकी आँखों में आँसू देख दंग रह गया। कौन सी ऐसी बात कह दी मैंने जो यह विचित्र लड़की रो पड़ी? मुझसे, मुझे महल में रहने का सुख आप ही ने जीवन में पहली बार दिया सर। मुझे कुछ मुझे भी तो करने दीजिए। मैंने फिर भी यही सोचा कि अनाथ लड़की है, जन्म से ही मद्रास के मिशनरी अनाथालय में पली है, इसी से कह रही है। मद्रास में जिस समाज सेवी संस्था में वह पली थी, उन्होंने उसकी बड़ी प्रशंसा की थी और इसमें कोई संदेह भी नहीं था कि उसकी सेवा त्रुटिहीन थी।
एक दिन मैं अपने कमरे में सो रहा था कि आधी रात को देखा मरियम मेरे सिरहाने बैठी एक टक मुझे देख रही है। मैं चौंक कर उठ बैठा, यह क्या मिस जोसेफ, आप यहाँ क्या कर रही हैं? उसने मेरे दोनों हाथ कसकर पकड़ लिए। मुझसे आप यह पूछ रहे हैं कैसे पुरुष हैं आप? क्या क्या आपकी आंखें देख नहीं रही हैं? मेरा पूरा शरीर आपके प्रेम की ज्वाला में कैसा धधक रहा है। नारी का यह निर्लज निर्लज रूप में पहली बार देख रहा था। फिर भी मैंने अपने विवेक को साध कर कड़क से कहा, यह क्या पागलपन हो रहा है miss Joseph, please get out, get out I say. उसे एक प्रकार से धक्का देकर ही मैंने कमरे से बाहर की और कुंडी चढ़ा दी। उस दिन उसे किसी ने मेरे कमरे में देख लिया होता तो अनर्थ हो जाता। उन दिनों मेरे दोनों भाई भी मेरे जानी दुश्मन बने। मेरी प्रतिष्ठा मेरे सुनाम पर धब्बा पोतने हाथ में कालिक लिए घूम रहे थे। सोचा दूसरे दिन उठते ही उस छोकरी को नोटिस देना होगा, अपने वृद्ध मुंशी जी को बुलाकर सब स्थिति समझानी होगी। लेकिन दूसरे दिन उठा तो देखा मरियम के चेहरे पर बीती रात के अप्रिय प्रसंग का एक भी चिन्ह नहीं था। वह नित्य की भांति अपना वही उत्फुल्ल चेहरा लिए काम में लग गई। उसने मेरा बिस्तर लगाया, डिक्टेशन लिया, करीने से मेरी कागज मेज पर लगाए, मालती को नहला धुला कर बाल बनाए। उसकी स्वाभाविक गतिविधि देख फिर मैंने उससे कुछ कहना उचित नहीं समझा। चलो अच्छा हुआ, लड़की भले ही रास्ते में कुछ पलों के लिए भटकी हो, पर वह स्वयं ही बड़ी समझदारी से राह पर आ गई थी। देखते ही देखते तीन महीने बीत गए, पर इधर मुझे मरियम में फिर से कुछ बदलाव देखने लगा। काम करते करते वह एकाएक गहरे सोच में डूब जाती, टाइप करने बैठती तो बीसियों गलतियां कर देती। मैं कभी कभी बुरी तरह झुंझला पड़ता, क्या बात है मिस जोसेफ, आपकी तबीयत ठीक नहीं है क्या? थोड़े दिन की छुट्टी लेकर घर जाइए, घर हो आइए। कहाँ जाऊंगी सर, मेरा घर ही कहाँ है, उसने कहा, और उसकी डबडबाई आंखें देख मुझे उस गरीब पर तरस आ गया। ठीक ही तो कह रही थी बेचारी, जाएगी कहाँ। पर बदलाव उसी में नहीं हुआ। मालती उसे देखकर भड़कने लगी। वह बाल बनाने आती तो उसके हाथ से कंघा छीनकर दूर पटक देती। एक दिन तो उसने मरियम को बुरी तरह नोच पकोट लिया। कहते हैं पशु पक्षियों को विधाता ने अद्भुत शक्ति प्रदान की है। भावी संकट को भापने की अनुपम घ्राण शक्ति का जलजला हो या सैलाब, उसकी आसन्न संभावना से चौकन्ने हो घोड़े हिन हिनाने लगते हैं, गायें रंभाने लगती है, पक्षी बसेरा छोड़ उड़ जाते हैं। ऐसे ही उस भयावह आसन्न संकट को शायद मालती की अंत चेतना भी पहचान गई। वह मरियम को देखते ही चीखने लगती, भगा दो इसे, भगा दो। काश मैंने उसकी चेतावनी को मान लिया होता। एक दिन मैं सुबह सो रहा था, काशी ने आकर द्वार भरभरा, उठिए सरकार, उस ईसाई ने आत्महत्या कर ली है। मैं भागता गया तो देखा इसी पंखे से उसकी निष्प्राण देह झूल रही थी। विभत्स दृश्य था। जीभ बाहर निकल आई, नाक मुंह से रक्त निकलकर चिबुक पर दाढ़ी पर जम गया। उफ, अभी भी नहीं भूल पाया हूँ मैं। स्टूल एक और लुढ़का पड़ा था, दूसरी ओर उसकी जीर्ण बाइबल के अधफटे पन्ने इधर उधर उड़ रहे थे।
लगता था बाइबल छाती से लगाकर ही वह सूली पर चढ़ी थी और जब देह निष्प्राण हुई होगी तब बाइबल उस ऊंचाई से नीचे गिरने से औंधी होकर फट गई। बाइबल उठाई तो देखा उसके भीतर मेरे नाम की एक चिट्ठी थी। मूर्ख लड़की ने मुझसे प्रेम किया था, यह उसने स्वीकार किया। सोचा था आपने भले ही मुझे अपने कमरे से धक्का मारकर निकाल दिया, मैं आजीवन आपकी सेवा करती रहूंगी, पर मैं क्या जानती थी कि आपके प्रति मेरा यह अनन्य प्रेम एक दिन मेरा सर्वनाश कर देगा। एक दिन आधी रात को मैं इसी प्रकार खिड़की खिड़की पर खड़ी थी कि देखा आप फुआरे के पास खड़े हंसकर मुझे इशारे से बुला रहे हैं। मेरा कलेजा मुंह को आ गया। हैं ईसु बाप, तूने मेरी सुन ली? मेरे कठोर हृदय प्रेमी के शुष्क हृदय को आखिर मेरे अटूट सच्चे प्रेम ने जीत लिया। नाइटी पहने मैं पागलों की भांति दौड़ गई, आपसे लिपट गई। दूसरे क्षण मैंने देखा मैं जिस बाहुपाश में बंदनी बनी हूँ वह केवल एक ही बाहु का छलनामय बाहुपाश है। वह आप नहीं, आपके मझले भाई कृष्ण कमल सिंह थे। मैं बहुत छटपटाई। नौचा पकोटा पर उन्होंने अपने चौड़े पंजे से मेरा मुंह बंद कर दिया। जब होश आया तब मैं ओस से भीगी धूप पर पड़ी थी। अपने उतने बड़े सर्वनाश की बात मैं किससे कह सकती थी। सोचा था प्यारे यीशु से सब कुछ कह कन्फेस कर उसी से दया की भीख मांगूंगी। मेरा इतना ही दोष है खुदा बाप की मैंने किसी से प्यार किया है, पर यीशु ने शायद मुझे माफ़ नहीं किया। सहसा अपने पाप का प्रमाण मुझे आतंकित कर गया। मेरी जो अवस्था थी उसे नर्स होकर मैं न पहचानती तो और कौन पहचानता। मुझे लगा आपके शत्रु दोनों भाई इस पाप का सूत्र आप ही से जोड़ेंगे, कहेंगे कि मैं आपकी रक्षिता हूँ, आपके इस अवैध वंशधर की जननी। इसी से मैं अपना मुकदमा लेकर अब खुदा बाप के घर जा रही हूँ, जहाँ दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। और हुआ वही, लाश को पुलिस ले गई। पोस्टमार्टम में गर्भस्थ तीन माह के शिशु की पुष्टि हुई। हार कर मुझे अपने उस व्यर्थ कलंक को मिटाने मरियम का पत्र अदालत में दिखाना पड़ा। मैं बेदाग निकल आया, पर मझले भैया उसी दिन से मेरे लहू के प्यासे बन गए। सोचा था सब बेच बाच कर मालती को लेकर नाइजीरिया चला जाऊंगा। वहाँ मेरे मामा का बहुत बड़ा व्यवसाय है, उसी में अपनी पूंजी भी लगा दूंगा। पर अब सुनिए, कुमुद ने धीरे से अपना हाथ उनकी तप्त जक, जकड़ से छुड़ा लिया। आप अपने कमरे में जाइए, आपको बहुत बुखार है, चलिए मैं पहुंचा। नहीं, मैं अब कहीं नहीं जाऊंगा, मुझे किसी का भय नहीं। आज तक मैंने कौन सा सुख भोगा है बताओ जरा। वह उत्तेजित होकर बैठ गए। अंधेरे में दोनों एक दूसरे को देख नहीं पा रहे थे। उजाला होता तो शायद स्वभाव से ही भीरू कुमुद भी इतनी जोर से नहीं बोल पाती। उस रोबीले चेहरे को देख उसकी जीभ हमेशा तालू से सट जाती थी। आपकी तबीयत ठीक नहीं है सर, ऊपर चलें आप। उसने उन्हें ऐसे फुसलाया जैसे किसी हटीले अबोध बालक को डरा समझाकर गोद में उठा रही हो।
जब वह उन्हें सहारा दे देकर कमरे तक ले गई, तब एक पल को उसके कंधे पर धरे हाथ ने उसे जकड़ने की चेष्टा की, किंतु उसी क्षण फिर वह पकड़ ढीली पड़ गई। कुमुद कुमुद, तुम मेरे पास ही बैठी रहो कुमुद, मुझे डर लग रहा है। कुमुद ने यतन से उन्हें शॉल उड़ा दिया और खुद जाने को उद्धत हुई तो एक बार उसने पलंग पर क्लांत पड़े राजकमल सिंह की ओर देखा। अब ना उन्होंने उसे रुकने के लिए कहा, ना आंखें खोलकर देखा। लगता था उनकी समक्ष शक्ति चूक गई। वह एक बार फिर अपनी उसी गूढ़ निद्रा में डूबते चले गए। कुमुद ने नीचे जाकर नूर बख्श को जगाया। वह हड़बड़ाकर उठ बैठा। क्या बात है मिस साहब, इतनी रात को आप यहाँ? साहब की तबीयत ठीक नहीं है क्या? हाँ नूर बख्श, तुम साहब के पास जाकर बैठो, मैं चक्रवर्ती को फ़ोन करती हूँ। नूर बख्श को ऊपर भेज उसने डॉक्टर चक्रवर्ती को फ़ोन किया। फिर अपने कमरे में आकर उसने अपने सूटकेस में जल्दी जल्दी इधर उधर बिखरे कपड़े ठूसे। अभी चार बजे थे। सुबह पाँच बजे की मेल पकड़ने के लिए साढ़े चार तक चल देना होगा। पलंग पर अभी भी उस दीर्घ देह की छाप के हस्ताक्षर वैसे ही बने थे। वह हाथ से चादरे की सिलवटें बिठाने लगी तो उसकी आंखें भर आई, जिसे छः महीने पहले वह जानती भी नहीं थी। उस भाग्यहीन के लिए उसका यह कैसा मोह था। ना जाने क्या सोचकर उसने फिर कागज उठाया और लिखने लगी। मान्यवर, आपको बीमारी में असहाय छोड़कर जा रही हूँ। हो सके तो इस अकृतज्ञता के लिए मुझे क्षमा करें। आपका कर्जा मैं बाबूजी का रुपया मिलते ही चुका दूंगी। मेरे जीवन के कुछ सुखद क्षण यहीं बीते हैं। इसी स्मृति के साथ आपसे विदा ले रही हूँ। कुमुद। नूरबख्श कब दरवाजे पर खड़ा हो गया वह देख भी नहीं पाई। सरकार उसका कांपता हुआ सुन स्वर सुन घबराकर खड़ी हो गई। यही कहीं क्रूर कौतूहल प्रिया नियति फिर भी उसे लोह श्रृंखलाबद्ध तो करने नहीं आ गई। क्या बात है नूरबख्श? साहब तो सर दर्द से छटपटा रहे हैं मिस साहब। डॉक्टर साहब का फोन को फ़ोन किया था आपने? घबराओ नहीं नूरबख्श, डॉक्टर साहब आते ही होंगे। मुझे मुझसे पूछे तो कह देना मुझे अचानक लखनऊ जाना पड़ा। मेरी माँ सख्त बीमार है, मैं इसी गाड़ी से जा रही हूँ। क्या कह रही हैं हुजूर, मैं अकेले साहब को कैसे संभालूंगा? मत जाइए मिस साहब, आज रुक जाइए, शायद साहब का बुखार शाम तक उतर जाए। नहीं नूरबख्श, मुझे जाना ही होगा, मेरी माँ एकदम अकेली है। पर आप कैसे जाएंगी मिस साहब, इतनी सुबह तो रिक्शा नहीं मिलता। चलिए मैं आपको स्टेशन तक छोड़ाऊँ, काशी को बुलाकर साहब के कमरे में भेज दूँ, आप भी थोड़ा रुके। पर वह रुकी नहीं। एक बार राजकमल सिंह को देखकर वह स्वयं ही जाकर कोई रिक्शा ढूंढ लेगी। यही सोचकर वह ऊपर गई। राजकमल सिंह चुपचाप पड़े थे। गहरी नींद थी या तीव्र ज्वर की बेहोशी। वह कांप गई। छीची कैसी बातें सोचने लगी। ना जाने कैसी विचित्र गंध पाकर वह सहम गई। ठीक ऐसी ही गंध बाबूजी की मृत्यु के पूर्व उनके कमरे में उसका दम घोट गई थी। क्या यही थी मृत्यु गंध? कांप कर वह बाहर निकल आई। काशी आकर बेंच पर ना जाने कब आकर बैठ गई थी। उसने बड़ी विद्रुपतापूर्ण कुटिल दृष्टि से उसे देखा, फिर मुंह फेर लिया। क्या वह जान गई थी कि वह सदा के लिए हवेली छोड़कर जा रही है? क्या वह यह भी जान गई थी कि कमरे में वह अकेली अंतिम बार विदा लेने आई थी?
वह स्टेशन पहुंची तो गाड़ी यार्ड पर खड़ी थी। जल्दी जल्दी टिकट लेकर नूरबख्श ने उसे जनाने डिब्बे में बिठा दिया। गाड़ी जैसे उसी के लिए खड़ी थी। अधैर्य की क्रुद्ध फुफकारे छोड़ता इंजन गतिमान हुआ चलती ट्रेन के साथ साथ नूरबख्श चल रहा था। कुमुद ने हाथ बढ़ाकर उसे लिफाफा थमा दिया। नूरबख्श साहब होश में आए तो उन्हें दे देना और वह आगे कुछ ना कह सकी। इंशाअल्लाह जरूर होश में आएंगे, आप जल्दी लौट आइएगा सरकार। नूरबख्श, उसने रूंधे गले को संयत करके कहा, साहब होश में ना आए तो इसे फाड़ कर फेंक देना। गाड़ी ने गति पकड़ ली थी। डिब्बे के साथ साथ चल रहा नूरबख्श बहुत पीछे छूट गया। ठीक छ: महीने पहले वह इसी स्टेशन पर क्लान्त शरीर और अवसन्न चित्त लेकर अकेली उतरी थी और आज वैसा ही क्लान्त शरीर और अवसन्न चित्त लेकर अकेली लौट रही थी। जिस हवेली को छोड़ आई थी उसमें उसके चले जाने के बाद भी कुछ नहीं बदलेगा। आधी रात की निस्तब्धता को चीरता विलाप तीव्र ज्वर से बेसुध पड़े मरीज को शायद पल भर के लिए जगा देगा। पीपल के पेड़ पर नित्य की भांति उल्लू बोलने लगेगा। तब शायद मालती अपने कमरे में उकड़ू होकर अकेली बड़बड़ाने लगेगी। हवेली के वामांग से आती ढोलक की थपेड़ों से हवेली गूंजेगी। शिवकमल सिंह की व्हीलचेयर की खड़खड़ और स्वयं उसके कमरे में दीवारों पर अंकित हस्ताक्षर मरियम मरियम मरियम। मरियम की पंखे से झूलती निष्प्राण देह को तो सबने देख लिया,
किंतु आज जिस दूसरी निष्प्राण देह की अदृश्य केचुली वह उतार कर टांग आई है, उसे क्या कभी कोई देख पाएगा?